दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crickbolly पर। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि हमने अपने चैनल Crickbolly पर एक सीरीज स्टार्ट की थी टॉप 20 फिल्मों की। साल 1960 से हमने इसको स्टार्ट किया था और अभी हम पहुंच चुके हैं साल 1985 पर, यानी कि साल 1960 से लेकर साल 1985 तक की हर साल की टॉप 20 फिल्मों के बारे में हम आपको बता चुके हैं। लेकिन अभी हमारे कुछ प्यारे व्यूअर्स का कहना है कि साल की टॉप 25 या टॉप 50 फिल्म के बारे में बताया जाए। तो दोस्तों अगर आप सहमत हैं इस बात से, आपसे इसी बात का मशवरा लेना चाहता हूं कि अगर आप चाहते हैं कि साल की टॉप 50 फिल्मों के बारे में बताया जाए तो कमेंट में आप हमें यस लिखकर ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। और साथ ही साथ अगर आप नहीं चाहते कि सिर्फ टॉप 20 फिल्मों का ही वीडियो बनाया जाए तो आप कमेंट में नो लिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं आज साल 1985 की टॉप 20 फिल्मों के बारे में। तो पहले नंबर पर कौन सी फिल्म थी, 20वें नंबर पर कौन सी फिल्म थी, सभी फिल्मों के Box Office Collection के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में तो सारी जानकारी आपको देने वाला हूं, तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले कि साल 1985 में 20वें नंबर पर कौन सी फिल्म थी। 20वें नंबर पर थी Haqeeqat. 6 अप्रैल 1985 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। जितेंद्र, जयाप्रदा और प्रेम चोपड़ा इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था रामा राव ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 2 करोड़ रुपए की कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। 19वें नंबर पर थी Aakhir Kiyon. 30 अगस्त 1985 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Rajesh Khanna, राकेश रोशन, स्मिता पाटिल इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था जे ओम प्रकाश ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 2 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। 18वें नंबर पर थी तेरी मेहरबानियां। 18 अक्टूबर 1985 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। जैकी श्रॉफ, पूनम ढिल्लो और अमरीश पुरी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था विजय रेड्डी ने और बजट इस फिल्म का तकरीबन 1 करोड़ रुपए था। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 2.5 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 4 करोड़ 20 लाख रुपए की कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। 17वें नंबर पर थी होशियार। जितेंद्र, शत्रुघ्न सिन्हा और जयाप्रदा इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था के रघुवेंद्र राव ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन 1 करोड़ 40 लाख रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 2 करोड़ 90 लाख रुपए की कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। 16वें नंबर पर थी मास्टर जी। 31 मई 1985 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Rajesh Khanna, श्रीदेवी और अनीता राज इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था के रघुवेंद्र राव ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन 2 करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 3 करोड़ रुपए की कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। 15वें नंबर पर थी युद्ध। 3 मई 1985 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। अनिल कपूर, जैकी श्रॉफ और टीना मुनीम इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राजीव रॉय ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ चालीस लाख रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े छह करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। चौदहवें नंबर पर थी हम दोनों। 22 मार्च उन्नीस में रिलीज हुई थी यह फिल्म। Rajesh Khanna, हेमा मालिनी और रीना रॉय इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था बी एस गलाद ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ बीस लाख रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ तीस लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन सात करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये कॉमेडी फैमिली म्यूजिकल फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। तेरहवें नंबर पर थी टार्जन। तेरह दिसंबर उन्नीस में रिलीज हुई थी ये फिल्म। इस फिल्म में हमें नजर आए थे हेमंत बिरजे और किम्मी काटकर। फिल्म को डायरेक्ट किया था बब्बर सुभाष ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ पैंतालीस लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन छह करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक एक्शन एडवेंचर कॉमेडी फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। बारहवें नंबर पर थी संजोग। जितेंद्र और जया प्रदा इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था के विश्वनाथ ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ अस्सी लाख रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने साढ़े तीन करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन सात करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक फैमिली फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। ग्यारहवें नंबर पर थी सागर। कमल हसन, ऋषि कपूर, डिम्पल कपाड़िया इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था रमेश सिप्पी ने। बजट था इस फिल्म का तकरीबन एक करोड़ बीस लाख रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ सत्तर लाख रुपए की कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। दसवें नंबर पर थी बलिदान। जितेंद्र, श्रीदेवी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था एस ए चंद्रा ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ अस्सी लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन सात करोड़ चालीस लाख रुपए की कमाई की थी। और ये एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई थी। नौवें नंबर पर थी आंधी तूफान। 22 मार्च उन्नीस में रिलीज हुई थी यह फिल्म। शशि कपूर, शत्रुघ्न सिन्हा, मिथुन चक्रवर्ती और हेमा मालिनी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था बब्बर सुभाष ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ अस्सी लाख रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ नब्बे लाख रुपए की कमाई की थी और ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। आठवें नंबर पर थी करिश्मा कुदरत का। 6 दिसंबर उन्नीस में रिलीज हुई थी ये फिल्म। धर्मेंद्र, मिथुन चक्रवर्ती और रति अग्निहोत्री इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था सुनील हिंगोरानी ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने तीन करोड़ पिचानवे लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन आठ करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। सातवें नंबर पर थी मेरी जंग। अनिल कपूर, मीनाक्षी और नूतन इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था सुभाष घाई ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने चार करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े आठ करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। छठवें नंबर पर थी Arjun. सनी देओल, डिम्पल कपाड़िया इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राहुल रावल ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने चार करोड़ पांच लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े आठ करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। पांचवें नंबर पर थी Ghulami. अनीता राज, धर्मेंद्र, मिथुन चक्रवर्ती, नसीरुद्दीन शाह, रीना रॉय, स्मिता पाटिल और कुलभूषण खरबंदा इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था जेपी दत्ता ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने चार करोड़ दस लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन साढ़े आठ करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। चौथे नंबर पर थी Pyar Jhukta Nahin. मिथुन चक्रवर्ती, डैनी और पद्मिनी कोल्हापुरे इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था विजय सदाना ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने साढ़े चार करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन नौ करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक फैमिली रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। तीसरे नंबर पर थी Giraftaar. अमिताभ बच्चन, कमल हसन, पूनम ढिल्लो और रजनीकांत इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था प्रयागराज ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन दो करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने पांच करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन ग्यारह करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। दूसरे नंबर पर थी Mard. अमिताभ बच्चन, अमृता सिंह, निरूपा रॉय, प्रेम चोपड़ा, दारा सिंह और डैन धनोआ इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था मनमोहन देसाई ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन तीन करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने आठ करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन सोलह करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक एक्शन ड्रामा रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। और पहले नंबर पर थी साल उन्नीस सौ पिचासी में राम तेरी गंगा मैली।
मंदाकिनी, राजीव कपूर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था राज कपूर ने और बजट था इस फिल्म का तकरीबन ढाई करोड़ रुपए। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने 10 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 15 करोड़ से भी ज़्यादा कलेक्शन किया था। और ये एक ड्रामा, म्यूजिकल, रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। तो दोस्तों ये थी साल 1985 की टॉप 20 फिल्में। अभी साल 1986 का टॉप 20 फिल्मों का वीडियो बनाना चाहिए या नहीं, कमेंट में येस और नो जरूर लिखिएगा। Thank you.